डॉक्टर परदीप कोड़ा दी मिनी कहाणी है पत्थर चाट जे कपड़े बदल लेया तो बार आके गमलेच पुदीना लगा दियो मैं स्कूलों पुदीने दियां जड़ां लेके आईयां वेडेच पतनीक हाथच गिली मिटी समेथ प्लास्टिक देल फाफेच लपेटियां पुदीने दियां कुछ जड़ां ते दुजे हाथवेच खुरपी लई गमले कोल खड़ी सी लगपग चार वरे पहला मैस गमलेच कक्की मिटी पाल या उनकारन तुलसी मनी प्लांट गुलाब कड़ी पता पुदीना पता ने कीकी लगा के वेख्या सी पर कोई भी पौदा ने सी चलिया फिर एक दिन गड़ी चो लंग दे माली नू बुलाया गमले दी बिटी वेखके अपनी रेडी चो प्लास्टिक दी थैली च लगया एक पौदा लायाया मैंनू वह खा के क्यान लगा बाउजी इस मटी में ये पत्थर चट का पौदा खूब चलेगा सर्दियों में लाल फूल आएंगे और एक बात फोड़ा फूंसी हो जाए इसका पत्ता तवे पे गर्म करके बांध लेना दो दिन में ठीक हो जाएगा मेरे पास दो ही थे एक पीछे बीस का बेचके आया हूँ पर आप से इसके दस ही लूँगा और बीस रुपए की इसमें ये गंडोई की खाद डालेंगे कैने यों गमले को बैठ गया दो तिन खुर्पियां गमले दी मिटीच मार के उन्हें खाद वला पैकेट मिटी चरला के पत्थर चटदा पौदा ला देता ते फिर उन्हों तूटी तो काप पर के पाणी पौदा बोले आप बाओ जी नत्थु राम के हाथ का लगाया हुआ पौदा है उमर भर आपके घर से जाएगा नहीं बस सर्दी में दो दिन छोड़के और गर्मी में एक दिन छोड़के पानी डालते रहना देखना ये पत्थर चट धीरे धीरे गमले की सारी मटी अपने आप उपजाओ कर लेगा नत्थु रामदे अंतले बोल गमले की सारी मट्टी अपने आप उपजाओ कर लेगा मेरे कन्नाच गुंज रहे सन। अपने लेगा में पुदी ने अधे प्यास रगड के चट्नी नल वदिया रूटी खादी जन दिया नाले थोड़े लेगा पुदी नाचंगाई बहुत है रोज था थोनू ऐसेड़ी होई रहें दिया केंदियां खिजी हुई पत्नी ने मेरे खबी हाथ ते पुदी ने दिय जड़ां ते सजी हाथ ज़ खुरपी दे देती परे माननाल गमले कोल पैरांपार बैठ दिया मैं दो तिन वार खुरपी पत्थर चट दियां जड़ांच मारी ते खबी हाथ नल सारा पत्थर चट तने तो खिचके कोल खड़ी पतनी वलवदा दिता अगले ही पल पत्थर चट कोल पैर डस्ट बेंच सुट दिता गया मिट्टी नू पोला करके होली होली पुदी ने दियां जड़ां मिट्टी च दबाके पाणी देन तो बाद मैं थाएं बैठ गया क्यों की गल होगी बैठी की कार रहे हूं पत्री ने खिजी हुए वास्ट फेर प्रशन किता झाल